नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं virad dubey। आइए आज चर्चा करते हैं एक नई परियोजना के बारे में। योजना परियोजनाओं के इस कार्यक्रम में government scheme का प्रोग्राम है। जो भी आज पहली बार ये विद्यार्थी जुड़ रहे हैं उनको मैं बता दूं, आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, जो परियोजनाओं से संबंधित जो पूरी की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है उनका, तो उस पूरी प्लेलिस्ट का आपको लिंक मिल जाएगा। आप उस लिंक की सहायता से क्लिक करके पिछली जितनी भी योजनाओं को हमने कवर किया है आप उन्हें आसानी से देख सकते हैं। इसके पहले अगर देखा जाए जो सेशन हुआ था उसमें मैंने भारत की जो nadi jodo pariyojna है उसके ऊपर डिस्कशन किया था और उसी से संबंध आज एक इस प्रोजेक्ट के बारे में चर्चा कर रहे हैं जहां से प्रश्न बनने की संभावना थोड़ी जरूर रहेगी और ये अक्सर खबरों में भी रहता है। तो चलिए आज हम इस परियोजना के ऊपर चर्चा कर लेते हैं फटाफट से। ken-betwa link परियोजना की बात करेंगे तो इसको हम शॉर्ट में केबी या KBLP के रूप में जान रहे हैं। अब KBLP का मतलब आप यहाँ पे क्लियर हो गया आप, होगा आपको, KBLP Ken-Betwa link project. इसमें के जो है वो केन नदी और बी जो है वो बेतवा नदी को रिप्रेजेंट करती है। केन और बेतवा ये दोनों नदियां जो हैं यमुना की सहायक नदी हैं और हमने जैसा कि आपको बताया था कि भारत में जो nadi jodo pariyojna है उसका मुख्य लक्ष्य ये है कि जिन क्षेत्रों में पानी की जो कमी है उस पानी की कमी को उन क्षेत्रों से पानी ले करके जहां पर पानी एक्सेस है, एक्सेसिव वाटर जो है उसको ले करके पहुंचाना और पानी की कमी को दूर करना। तो ken-betwa जो नदियां हैं इनके बीच का जो क्षेत्र है उसके ऊपर संबंधित ये प्रोजेक्ट है और ये किस तरीके से कार्यान्वित होगा, किस प्रकार से इससे लाभ होगा, उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे इसमें। पर सबसे पहले आपको पूछ लेता हूं कि पिछला जो सेशन हमने लिया था उसमें एक प्रश्न पूछा था जो कि मुख्य परीक्षा से संबंधित था और पूछा था क्या नदियों को जोड़ना जरूरी है, सरकार द्वारा इस दिशा में चलाए जा रहे कार्यक्रमों के उदाहरणों सहित इसकी जो है विवेचना करना था आपको। और यदि अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो आप इसकी विवेचना करके हमें भेज सकते हैं। 250 शब्दों में पीडीएफ बना करके आपको भेजना है और इसके लिए आप सहायता ले सकते हैं पिछला जो सेशन हुआ था भारत की nadi jodo pariyojna के बारे में, ठीक है। आप इसे भेजिएगा हमारे टेलीग्राम पर, उसका लिंक हम लास्ट में आपको बताएंगे। अब हम चर्चा करेंगे योजना के बारे में। योजना जो है वो NNP यानी कि राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य योजना है। इसको शॉर्ट में NNP कहा जाता है, National Perspective Project, यानी कि राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में जो योजना शुरू करी जा रही है, यानी ऐसी योजना जो राष्ट्र के हित के लिए है, राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में है, उसके अंतर्गत आने वाली ये योजना है, NPP के अंतर्गत आने वाली योजना है, जिसमें जल को जोड़ने की या जो भी पानी है उस पानी को अधिक जहां पर पानी है उस क्षेत्र से ले जाकर के जहां पर पानी की कमी है उस क्षेत्र में पहुंचा करके वहां पर पानी की सुविधा उपलब्ध कराना संबंधित।
अब इसमें तमाम सारी नदियां जो हैं उत्तर भारत और दक्षिण भारत की नदियां जो है वो शामिल हैं, क्योंकि ऐसा नहीं कि सूखाग्रस्त क्षेत्र जो है वो केवल आपको दक्षिण भारत में ही देखने को मिले। उत्तर भारत में भी कई ऐसी जगह हैं जो सूखाग्रस्त रहते हैं, जहां पर पानी की आवश्यकता होती है, नदियों से पानी प्रॉपर नहीं मिल पाता है, नहीं पहुंच पाता है। तो इनमें अगर हम जब ken-betwa link project की बात कर रहे हैं, यानी कि KBLP की जब बात कर रहे हैं, तो KBLP NPP की पहली प्रोजेक्ट है, पहले प्रोजेक्ट के रूप में जाना जाती है ken-betwa link project, ठीक है। तो अब देखिए इसमें क्या होगा, इसमें दो नदियों का नाम आपको याद रखना है, प्रोजेक्ट के नाम से ही आपको मालूम है। तो इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन, किसका पानी किसमें जाएगा ये आपको याद रखना है। तो आपको ध्यान रखना है केन का पानी जो है ये बेतवा नदी में भेजना है। किसमें भेजना है? केन का पानी जो है वो बेतवा नदी में भेजना है, यानी कि केन का जो ड्रेनेज एरिया है, जो उसका कह सकते हैं कि जो क्षेत्र है उस नदी का, उसके पास उस क्षेत्र के अनुपात में थोड़ा पानी ठीक ठाक है, तो वहां से पानी उस जगह पर भेजा जाना है जहां पर बेतवा में पानी सूख चुका है। अब आप इसको मैप पे अगर देखेंगे तो ये देखिए आप, <clears throat> ये केन रिवर है, ये वाली जो रिवर जा रही है, ये आपको जाती हुई जो दिख रही है, ये आपकी केन रिवर है, ठीक है, ये केन रिवर है। अब ये जो केन रिवर है जो आपको यहां पर जाती हुई दिखाई दे रही है, ये ऐसे, और फाइनली जाकर के ये इस नदी में मिल जा रही है, ये जो नदी यहां से आ रही है, ये नदी कौन सी है? ये नदी यमुना है। ये नदी जो है आपकी कौन सी है? ये यमुना रिवर है, ठीक है। ये नदी जो है ये आपकी यमुना रिवर है। तो ये जो यमुना है इसकी, इसमें आकर के पानी जो है ये केन का मिल रहा है, ऐसे सहायक नदी है ये केन। इसी तरीके से यहां पर आप बेतवा या बेत्रवती नदी जिसको कहते हैं, बेतवा नदी जो है ये भी इस तरीके से जाकर के यमुना में इस तरीके से मिल रही है। तो यमुना की ये दोनों सहायक नदी है। और मैंने बताया पानी जो है वो केन का बेतवा में जाना है, ये केन नदी है, इसका पानी, इसका पानी हमको इस बेतवा में लेकर के जाना है। तो आप यहां पर ये रेड कलर का लिंकिंग कैनल देख रहे होंगे, एक मतलब एक नहर टाइप की बनाई जा रही है। भाई एक नदी का पानी दूसरी नदी में कैसे ले जाएंगे आप, नदी थोड़ी मोड़ देंगे, लेकिन नदी का कटाव करके उसका पानी ले जा करके दूसरी नदी की तरफ ढलान बना करके ले जाएंगे। तो ये जो ढलान बन रहा है, ये जो ढलान बन रहा है एक नहर के माध्यम से बन रहा है, जो कि ken-betwa लिंक, ken-betwa को लिंक कर रहा है, ठीक है। ये पॉइंट समझ में आ गया। अब ये जो ken-betwa की जो लिंकिंग होनी है, इसको दो स्टेप्स में करना था, दो चरण है इसके। इसके पहले चरण की अगर हम बात करें तो इसमें दौधन बांध परिसर बनना है, निम्न स्तरीय सुरंग का निर्माण होना है और उच्च स्तरीय सुरंग का निर्माण होना है। साथ ही साथ ken-betwa लिंक नहर और बिजली घर, यानी कि जो फर्स्ट फेज है, मतलब पूरा का पूरा जो ये प्रोजेक्ट है इसको दो फेजेस में डिवाइड किया गया है। और फर्स्ट फेज में आप दौधन बांध प्रोजेक्ट को ले सकते हैं, इसके अंतर्गत आप देख सकते हैं जो निम्न स्तरीय और उच्च स्तरीय सुरंगें हैं वो बनेंगी, ken-betwa लिंक नहर बनेगी और इससे जो है बिजली घर बनेगा। अब देखिए पानी का उपयोग किसमें कर सकते हैं आप? पानी का उपयोग पेयजल के रूप में, नदी के पानी का उपयोग किसमें कर सकते हैं आप? पेयजल के रूप में करेंगे, सिंचाई के रूप में करेंगे, ठीक है, और इसके अलावा जल विद्युत जो है, जल विद्युत वगैरह जो है ये बनाने के आधार पर कर सकते हैं। मुख्य तौर पर तो इसका यही काम है, बाकी दूसरे जो साइड प्रोडक्ट्स हो जाए वो तो एक अलग बात है। तो इन सबको ध्यान में रखते हुए फर्स्ट फेज में ये प्रोजेक्ट यहां पर रखा गया है। इसी चीज का अगर हम सेकंड फेज देखें, दूसरा चरण देखें, तो इसमें जो है लोअर ओर बांध है या लोअर उर बांध है। पहले वाले में जिस बांध का नाम है आप देख सकते हैं वो बांध कौन सी है, वो दौधन बांध है। दूसरे वाले में आपको जो बांध दिख रहा है वो आपका ये देखिए दौधन बांध आपको यहां पर बने बनता हुआ मिलेगा पन्ना के पास में। पन्ना जो प्रोजेक्ट है नेशनल पार्क के रूप में, पन्ना जो है उसके अंदर जो टाइगर प्रोजेक्ट है वहां पर आपको ये जो स्थान है यहां पर आपको दौधन बांध बनेगा, ये फर्स्ट प्रोजेक्ट में कवर होगा। और दूसरा जो है आपको यहां पर देखने को मिल रहा है लोअर उर बांध। लोअर उर बांध भी आपको यहां पर देखने को मिलेगा। ये देखिए ये यहां पर आपको ये जो बेतवा नदी है उसके पास में आपको ये लोअर उर बांध जो है आपको देखने को मिलेगा। तो इसमें लोअर उर बांध है, दूसरा वाला जो है इसमें लोअर उर बांध है, बीना कॉम्प्लेक्स परियोजना है और कोठा बैराज का निर्माण करना है। इस तरीके की तीन चीजें जो है ये आपको सेकेंड फेज में निर्मित होते हुए दिखाई देंगी। स्वाभाविक सी बात है कि इन सब के लिए किसी न किसी राष्ट्रीय है तो इसके लिए राष्ट्रीय मंत्रालय की आवश्यकता पड़ेगी, धन की आवश्यकता पड़ेगी, बजट की आवश्यकता पड़ेगी। तो जिस मंत्रालय के द्वारा यह कार्य संचालित किया जाएगा उसमें अगर मंत्रालय का नाम पूछा जाए तो इसका मंत्रालय है जल शक्ति मंत्रालय। ठीक है, ये किस मंत्रालय के अंतर्गत ये प्रोजेक्ट आ रहा है? ये आ रहा है केंद्र के जल शक्ति मंत्रालय के अंतर्गत आ रहा है। और वर्तमान समय में ये मंत्रालय किसके पास है? ये जो जल शक्ति मंत्रालय किसके पास में है? ये गजेंद्र सिंह शेखावत जी के पास में। ठीक है ना। तो अब बेसिकली मंत्रालय क्या कह रहा है, मंत्रालय का क्या ओवरऑल कॉन्सेप्ट है, क्या उद्देश्य है, अगर उसको समझें तो मंत्रालय कहता है कि इस तरीके के प्रोजेक्ट से जो लाभ होने वाले हैं, जिन लाभों को साधित किया जा रहा है, उसमें अगर हम सिंचाई की बात करें, उद्देश्य जो है अगर हम देखें, लक्ष्य जो है जो देखा जाए तो इसमें सिंचाई का लक्ष्य ऐसा रखा जा रहा है कि इस प्रोजेक्ट के द्वारा तकरीबन दस दशमलव छह दो लाख हेक्टेयर की जो फील्ड है, लाख हेक्टेयर की जो फील्ड है उसमें सिंचाई का लाभ इन लिंकिंग से मिलेगा। तो आपको ये क्षेत्रफल थोड़ा सा याद रखना है, पहली चीज। दूसरी चीज मैंने आपको बताया सिंचाई के अलावा आप इसमें पेयजल की उपलब्धता भी है, तो क्योंकि इन जगहों पर पीने के पानी की कमी है और इसी वजह से फसल उगाने के लिए भी पानी नहीं है, तो स्वाभाविक सी बात है न सिर्फ सिंचाई में इस प्रोजेक्ट का इस्तेमाल हो रहा बल्कि पेयजल की जो कमी है उसको दूर करने में भी सक्षम है ये प्रोजेक्ट, जिसमें कहा जाएगा कि बासठ लाख लोगों को ये पेयजल उपलब्ध कराया जा सकेगा इसमें से।
और साथ ही साथ अगर हम जल विद्युत की बात करते हैं तो इससे टारगेट किया गया है कि 103 मेगावाट, ठीक है, 103 मेगावाट जो है इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस इससे की जा सके। इन लक्ष्यों के साथ इस प्रोजेक्ट को यहां पर लॉन्च करने की बात कही गई है। तो स्वाभाविक सी बात है कि यहां पर यह जानना होगा कि इसमें कितने खर्चे आने वाले हैं। टू द पॉइंट अगर हम बात करें तो इसमें आने वाले जो अनुमानित खर्चे हैं उनको 2017-18 की कीमतों के आधार पर अगर देखें तो तकरीबन पैंतीस हजार एक सौ ग्यारह दशमलव दो चार करोड़ रुपए का खर्चा इसमें 2018 की कीमतों पर आने के लिए तय हुआ। फिर बाद में अलग अलग समय पर इसके लिए बजट भी आवंटित किए गए। तो जब हम बजट के आवंटन की बात करें तो रिसेंटली 2022-23 का जो बजट है इसमें इसके लिए 44,605 करोड़ रुपए का बजट देने की बात श्रीमती निर्मला सीतारमण जी ने करी थी। और उस बजट से ये टारगेट किया गया, जिसमें आप ओवरऑल देखिए कि बजट ओवरऑल जो है इसका जो प्रोजेक्ट है, टारगेट जो है वो आपका दस दशमलव छह दो लाख हेक्टेयर वार्षिक सिंचाई इससे हो सके, ये टारगेट है। तो ये जो बजट आ रहा है इसमें अगर हम सिंचाई की बात करते हैं, कृषि सिंचाई का, के लाभ की बात करते हैं तो दस दशमलव दो चार लाख जो आपको यहां पर बताया गया है, दस दशमलव छह दो लाख जो बताया गया उसमें से तकरीबन दस दशमलव छह दो लाख में से तकरीबन नौ लाख जो हेक्टेयर कृषि भूमि है उसको सिंचाई का लाभ एटलीस्ट इस पैसे से मिलने वाला है, ये अनुमान है। इसके अलावा अगर हम पीने के पानी की सुविधा की बात करते हैं तो इसमें बासठ लाख लोगों को पेयजल की बात करी जा रही है। तो इस प्रोजेक्ट से जो पूरा का पूरा पेयजल का जो टारगेट है वो कंप्लीट करने की बात कही गई, यानी कि बासठ के बासठ लाख लोगों को इसमें मिल जाएगा। इसके अलावा इस बजट के अंतर्गत 27 मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन की बात करी गई है, जबकि यहां पर जो है वो जल विद्युत की बात करी गई है 103 मेगावाट की। इसके इतर अगर हम देखें तो इसकी सहायता से 27 मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन की बात यहां पर करी गई है। तो इस खर्चे से इस तरीके की चीजों को इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत 2022-23 के बजट के द्वारा साधा जा रहा है, जिसका खर्चा जो है वो चौवालीस हजार छह सौ पांच करोड़ रुपए अनुमानित है। अब ये जो खर्चा है, क्योंकि गवर्नमेंट ओन्ड या कह सकते हैं सरकार की तरफ से चलाई जाने वाली एक तरीके की परियोजना है, तो इसमें राज्य की नदियां हैं। तो आप देखिए इसमें क्या है कि केंद्र और राज्य दोनों का पार्टिसिपेशन है, और पार्टिसिपेशन जो है क्योंकि केंद्र की परियोजना है इसलिए उसका भार ज्यादा है। तो तकरीबन 90% का जो भार है बजट का वो केंद्र वहन कर रही है, और जो 10% का भार है ये संबंधित राज्य जो हैं वो वहन कर रहे हैं। तो संबंधित राज्य जो है वो दो हैं, और वो दो राज्य कौन कौन से हैं, एक तो आपका यूपी है और दूसरा आपका कौन सा है, एमपी है। तो यहां पर आप देख सकते हो ये जो ग्रीन कलर से आपको एरिया दिखाई दे रहा है ये आपका सारा का सारा एमपी का है, और जो येलो कलर का दिखाई दे रहा है ये आपका यूपी है। तो यूपी में आप जरा देखिए, यूपी में आपको ये झांसी दिख रहा है, ये हमीरपुर दिख रहा है, ये बांदा दिख रहा है, और आपका ये ललितपुर दिखाई दे रहा है। ये ये कह लीजिए पूरा ललितपुर है यहां से लेकर के यहां तक। तो ये चार राज्य जो हैं ये Bundelkhand रीजन में आते हैं। तो यूपी का ये Bundelkhand रीजन है, ये bundelkhand रीजन है, bundelkhand, और bundelkhand यूपी के साथ साथ एमपी में भी है। तो अगर आप एमपी में इसके क्षेत्र को देखेंगे तो एमपी में आपको तकरीबन नौ जगहें आपको देखने को मिलेंगी, जिसमें आपको दमोह देखने को मिल रहा है, पन्ना देखने को मिल रहा है, छतरपुर देखने को मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा आप देखिएगा टीकमगढ़ है ये, ठीक। इसके अलावा आप देखिएगा ये सागर है। तमाम ऐसी जो जगहें हैं, ये आपका ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र आपको देखने को मिल रहा है, ये खजुराहो है, ठीक है। तमाम सब ये सब जो आपको देखने को मिल रहा है, ये महोबा होबा, ये सब जो है आपको देखने को मिल रहा है। तो इसमें आप देखिए 6017 हेक्टेयर वन क्षेत्र जो है, अगर हम ken-betwa link project की बात करते हैं तो इसमें खास बात जो है, जो हमको यहां पर यह समझना है कि किस किस क्षेत्र को लाभ हो रहा है, तो उस पर्टिकुलर रीजन को अगर हम समझने की बात करें तो जो फर्स्ट फेज में दौधन बांध देखा था आपने, दौधन बांध प्रोजेक्ट जो आपको पन्ना रीजन में देखने को मिल रहा था, यहां पर ये ये दौधन बांध प्रोजेक्ट है, आप देख सकते हैं यहां से यहां पे है कहीं पे दौधन बांध प्रोजेक्ट, और ये देख सकते हैं ये लिंक किया जा रहा है इस तरीके से, ये केन नदी है और ये बेतवा नदी है, इसको लिंक किया जा रहा है। तो दौधन बांध के जल से सिंचित जो टोटल क्षेत्र है वो है 6017 हेक्टेयर, ठीक है। और इस 6017 हेक्टेयर में से 4206 हेक्टेयर जो भूमि है वो पन्ना वन क्षेत्र के अंतर्गत आती है। पन्ना जो रिजर्व है, टाइगर रिजर्व है, उस उसके अंतर्गत आती है, जो संरक्षित क्षेत्र है उसके अंतर्गत इसका जो जलीय भाग है वो यहां पर लाभान्वित हो रहा है। तो अगर हम रीजन की बात कर रहे हैं एक पर्टिकुलर जगह से, पर्टिकुलर दौधन बांध की अगर हम बात करें तो एक तो ये रीजन आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम तमाम और दूसरी जगहों की बात करें कि कौन कौन से आपको यहाँ पर राज्य देखने को मिल रहे हैं, तो शायद यहाँ पर आपको राज्य भी देखने को मिल जाएगा, या फिर राज्य मैंने आपको इस तरीके से यहाँ पर दिखाई दिए हैं तो आप देख सकते हैं। टोटल जो है तेरह जिले हैं आपके, टोटल जो है यूपी और एमपी के मिलाकर के, यूपी और एमपी के मिलाकर के कुल तेरह जो क्षेत्र हैं, तेरह जो जिले हैं, तेरह जिले हैं यूपी और एमपी के मिलाकर के, जो इस ken-betwa link project के अंतर्गत आने हैं, और ये सारे bundelkhand रीजन है। तो बेसिकली आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा कि कौन कौन से क्षेत्र हैं जो इस KBLP के अंतर्गत शामिल हो रहे हैं, ठीक है। क्लियर हो गई बात, कुछ खास और इसमें विशेष बात आपको समझ में नहीं आएगी। मतलब जो इसकी इससे रिलेटेड जो दूसरी बात, बात आती है, जो साइड पॉइंट्स हैं, वो आपके जो है भारत की nadi jodo pariyojna के अंतर्गत चले जाते हैं। और भारत की nadi jodo pariyojna के बारे में मैंने पिछले सेशन में बहुत सारी चीजें आपको बताई, बहुत सारी चीजें इसके बारे में मैंने आपको बताई थी, तो आप उससे वहां पर जाकर के चीजों को पढ़ सकते हैं। अब अगर हम देखें कि स्टेप बाय स्टेप ये देखने का प्रयास करें कि जो ये ken-betwa link project है इस पर कब कब और कैसे कैसे काम हुआ है, यानी कि टाइमलाइन की अगर हम बात करें, ken-betwa link project जो है इसकी अगर हम टाइमलाइन की बात करते हैं तो टाइमलाइन में पहला पॉइंट आप देख सकते हैं, अगस्त 1980 में राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य योजना के रूप में या NPP के तौर पर इसका मॉडल तैयार किया गया और बाद में इसको nadi jodo pariyojna के अंतर्गत जोड़ दिया गया, यानी यही परियोजना nadi jodo pariyojna के अंतर्गत आ जाती है। ठीक है, अब इसमें दूसरा जो फेज हुआ वो अगस्त 2005 में हुआ। परियोजना के लिए जो डीआरपी था वो तैयार किया गया और डीआरपी तैयार करने के लिए एमपी और यूपी की गवर्नमेंट जो थी उन्होंने साझा समझौते किए, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो था उस पर साइन किए। ये 2005 में हुआ। फिर उसके बाद 2010 में इसको राष्ट्रीय जल विकास एजेंसी, राष्ट्रीय जल एनडब्ल्यूडीए, एनडब्ल्यूडीए ही ये NPP बदल करके एनडब्ल्यूडीए हो गया। तो एनडब्ल्यूडीए ने केबी, KBLP के चरण एक के लिए जो डीआरपी था उसको पूरा किया और चरण एक के अंतर्गत दौधन बांध और उसके जो कार्यक्रम है वो आते हैं जो मैंने आपको बताया था। तो दूसरे में उर बांध आता है। और जनवरी 2014 में क्या हुआ, इसी एनडब्ल्यूडीए ने योजना के दूसरे चरण के लिए डीआरपी पूरी कर ली। फर्स्ट फेज के लिए डीआरपी और दूसरे फेज के लिए डीआरपी तैयार कर ली, यानी कि एक डेटा रिपोर्ट जो है प्रोजेक्ट का जो रिपोर्ट है वो तैयार कर लिया। ठीक है, अब ये रिपोर्ट तैयार हो गई है, क्रियान्वयन जो है इसका जो है अब शुरू होगा। सितंबर 2014 में आईएलआर का कार्यक्रम को लागू करने के लिए नदियों को जोड़ने के लिए विशेष समिति का गठन किया गया। तो विशेष समिति का गठन जो है सितंबर 2014 में होता है। फिर उसके बाद अप्रैल 2015 में नदी विकास और गंगा जो रिजनेशन है या कायाकल्प द्वारा जो है नदियों को आपस में जोड़ने की बात करी जाती है और इसके लिए एक विशेष प्रकार का टास्क फोर्स जो है वो गठित किया जाता है। ठीक है, उसके बाद अगर हम देखें मार्च 2021 में यूपी और एमपी की जो सरकारें हैं इन्होंने ken-betwa को जोड़ने के लिए परियोजना को लागू करने के लिए जल शक्ति मंत्रालय जो है उसका इन्वॉल्वमेंट बढ़ाया और समझौता ज्ञापन पर उससे हस्ताक्षर करवाए गए, यानी कि अब फंडिंग जो है डायरेक्टली इस प्रोजेक्ट के लिए आनी तैयार हो गई। और फिर दिसंबर 2021 में कैबिनेट की परियोजना के द्वारा इसको वित्त पोषण और कार्यान्वयन करने की मंजूरी दे दी गई। अब ये 2021 में हुआ। अब सोचिए 1980 से लेकर के अब 2021 में जाकर के चीजें पूरी हो रही, 40 साल लग रहा है। इसके बाद फरवरी 2022 में अभी हाल ही में सरकार ने केंद्रीय बजट जो 2022-23 तैयार, तैयार किया उस परियोजना के लिए 44,605 करोड़ रुपए का आवंटन कर दिया है, जिससे क्या क्या चीजें साधित हो रही हैं अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, तो आप वहां जाकर के उसकी चीजों को लिख सकते हैं। तो ये विशेषतः जो है इसका टाइमलाइन है। nadi jodo pariyojna के बारे में अगर हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं, ये NLRP जो है नेशनल प्रोस्पेक्टिव जो प्लान के अंतर्गत ही आता है NLRP, इसी को बाद में NLRP कहा गया। ये अंतर बेसिन जल अंतरण परियोजना है, मतलब एक बेसिन से दूसरे बेसिन, जैसे आपने देखा कि केन का पानी जो है वो बेतवा के बेसिन में भेजा जा रहा है, तो एक बेसिन का पानी दूसरे बेसिन में भेज करके उस पानी के हस्तांतरण की परिकल्पना आपको इसके अंतर्गत देखने को मिलती है। और इसके बारे में मैंने पिछले क्लास में सब बताया है, डिटेल में बताया है, इसलिए मैं इसको स्किप कर रहा हूं यहाँ पर। ठीक है, बाकी चीजें आप देख सकते हैं। इस NLRP के दो घटक हैं और दो घटकों में एक हिमालयी प्रोजेक्ट आपका आएगा और दूसरा जो है वो दक्षिण भारत जो है या peninsular rivers जो है वो इसके अंतर्गत आती है।
अब अगर हम हिमालयन कंपोनेंट में देखें तो चौदह हैं टोटल, और टोटल मिलाकर के थर्टी हैं, तो सोलह प्रोजेक्ट जो हैं वो आपके हिमालयन रीजन में अगर हम बात करें तो चौदह हैं, तो सोलह प्रोजेक्ट्स हमारे जाकर के इसके अंतर्गत हो जाते हैं, दक्षिण भारत में हो जाते हैं। और वो किस तरीके के हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। हिमालयी योजना के अंतर्गत कौन कौन से नदियों को जोड़ने की बात करी गई है और कौन कौन सी नदियों को जोड़ने की बात जो है प्रायद्वीपीय में करी गई है, वो आपको विद मैप यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मैं इसको थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूं जिससे कि आप यहाँ पर इसको देख सकें। ठीक है, ये देखिए, तो आप इसको देख सकते हैं, ये है, ये ये मैं धीरे धीरे स्क्रॉल कर दे रहा हूँ। ये ऊपर की जो नदियां दिख रही हैं आपको हिमालयी नदियों के प्रोजेक्ट्स हैं, और जो ये नीचे की नदियां दिख रही हैं आपको ये दक्षिण भारत की जो प्रायद्वीपीय नदियां हैं उसके प्रोजेक्ट्स आपको दिखाई दे रहे हैं। ठीक, और इससे संबंधित आपको बगल में मैप भी विद नंबरिंग दिखाई दे रहा है। ठीक है, चलिए अब हम बात कर लें, ये सब चीजों के बारे में मैंने आपको पिछले सेशन में बताया था, तो वहां से जाकर के इसकी डिटेल ले लीजिएगा, इसलिए मैंने मैप दिखा के ही काम चला लिया है। तो बेसिकली हमको ken-betwa लिंक के बारे में बताना था तो वो मैंने आपको बताया। अब आज का प्रश्न क्या है, इसी के आधार पर प्रश्न है कि ken-betwa नदी इंटरलिंकिंग परियोजना के संबंध में लिखित में से कौन सा कथन सही है। यह देश की पहली नदी इंटरलिंकिंग परियोजना है। परियोजना का उद्देश्य uttar pradesh में बेतवा के अधिशेष जल को madhya pradesh में केन नदी में स्थानांतरित करने का है। कौन सा दोनों में से कथन सही है, इसके आधार पर सही उत्तर का चयन करके आप हमें भेज सकते हैं। और जो सेशन की शुरुआत में मैंने मेंस से संबंधित जो प्रश्न, NRLP से संबंधित जो प्रश्न पूछा है उसको भी लिख करके आप भेज सकते हैं। ये जो ये आपका जो ईमेल एड्रेस आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, यहाँ पर भेज सकते हैं, या फिर आप हमें टेलीग्राम पर भेज सकते हैं। दोनों में से कहीं पर भी भेजिए, लेकिन पीडीएफ बना करके भेजिए और सारे पेजेस एक पीडीएफ में ही होने चाहिए, ये नहीं कि अलग अलग पीडीएफ बनाकर भेज रहे हैं। इसका जो पीडीएफ है, इस लेक्चर का जो पीडीएफ है वो आपको इस टेलीग्राम ग्रुप से मिलेगा। टेलीग्राम ग्रुप में आप इस लिंक की सहायता से जुड़ सकते हो, या फिर सीधे आप इसको स्कैन कर लो तो यहां से भी आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हो। ठीक है, तो आज के सेशन में फिलहाल इतना ही। मुलाकात करेंगे अगले सत्र में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।